हेलो फ्रेंड्स, मैं विकास अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज अपन क्या सीखते हैं कि जो डिलीट किया हुआ पार्टीशन होता है उसको दूसरे पार्टीशन में मर्ज किस प्रकार से किया जाता है। मतलब जो पार्टीशन होता है उसकी वॉल्यूम कैसे बढ़ा सकते हैं, जो डिलीट किया हुआ उसको पार्टीशन को उसमें मर्ज कैसे करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले अपने को क्या करना होता है, सबसे पहले अपन यहाँ पे देखते हैं कि जो अपना कंप्यूटर है उसमें जो पार्टीशन है उनकी जो वॉल्यूम साइज़ है वो अभी कितनी कितनी आ रही है, सबसे पहले वो देखते हैं। तो कंप्यूटर पे जाते हैं, यहाँ पे ये अभी दिखा रहा है चौवन जी बी का, मतलब जो चौवन जी बी का जो पार्टीशन है वो यहाँ पे है। तो इसकी साइज़ अपने को अभी बढ़ानी है, मतलब इसमें दूसरे पार्टीशन को मर्ज करना है। तो इसको क्लोज करते हैं और अभी जो पार्टीशन को मर्ज कैसे करते हैं उसके लिए क्या करना होगा, अपने को जो कंप्यूटर है उस कंप्यूटर पे राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद में जो मैनेज का ऑप्शन आ रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। मैनेज के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट विंडो जो खुलती है उसमें अपन को क्लिक क्लिक करना होता है। डिस्क मैनेजमेंट का जो ऑप्शन यहाँ पे प्रदर्शित हो रहा है इस पर क्लिक करना है। जैसे आप डिस्क मैनेजमेंट का जो ऑप्शन आ रहा है उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये अपने को दिख, दिखाएगा कि यहाँ पे जो अपने हार्ड डिस्क का उसके दो पार्टीशन है, सी और जी। जो अपने को अप, तो अपनों क्या करना है, जो जी पार्टीशन है इसमें जो डिलीट किया हुआ पार्टीशन है इसको मर्ज करना है। तो जो अभी जी है इसकी साइज आ रही है तिरपन पॉइंट सत्तावन जी बी और जो डिलीट किया हुआ है उसकी है पचास जी बी। तो अपन को क्या करना है, जो पचास जी बी का पार्टीशन है इसको तिरपन पॉइंट सत्तावन जी बी वाला पार्टीशन है इसमें मर्ज करना है। तो अपन को क्या करना है, तो जी वाला पार्टीशन है उस पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद में इसमें लिखा हुआ है एक्सटेंड वॉल्यूम, जो एक्सटेंड वॉल्यूम का ऑप्शन आ रहा है इस पर क्लिक करना है, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है, फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करना है और इसको फिनिश कर देना है। जैसे आप इसको फिनिश करोगे तो जो डिलीट किया हुआ पार्टीशन है वो इसमें मर्ज हो जाता है। अभी इसकी जो साइज़ आ रही है वो एक सौ तीन पॉइंट सत्तावन जी बी है, वो यहाँ से आ रही है। मतलब कि वो तिरपन और जो पचास है दोनों मिल गए और मिल के यहाँ पे एक सौ तीन जी बी इसकी साइज़ है वो हो गई है। अभी अपन क्या करते हैं, जो कंप्यूटर है उसमें जाके देखते हैं कि साइज़ है वो बढ़ी या नहीं बढ़ी। तो इसको क्लोज करते हैं और क्लोज करने के बाद में जो कंप्यूटर है उसको ओपन करते हैं। ओपन करते हैं तो यहाँ पे जो ये दिखा रहा है अभी कि इसकी साइज़ है वो एक सौ तीन जी बी है वो यहाँ से हो गई है। मतलब पहले इसकी जो साइज़ थी वो अभी बढ़ गई एक सौ तीन जी बी है वो हो गई है। तो इस प्रकार से अपन क्या जो डिलीट किया हुआ पार्टीशन होता है उसको दूसरे पार्टीशन के अंदर है वो मर्ज कर सकते हैं। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।